पिछले एक साल से मिडिल ईस्ट में जंग चल रही है। इस जंग में दुनिया ने बहुत कुछ देखा है। गाजा में भीषण नरसंहार हुआ और पूरी पट्टी कब्रिस्तान में तब्दील हो गई। दूसरी ओर Lebanon में भी भयंकर तबाही हुई, लेकिन इस विनाशकारी युद्ध में इजरायल भी अपने इतिहास के सबसे बुरे दौर से गुजर रहा है। चारों तरफ तबाही मची हुई है, लेकिन अब दुनिया के एकमात्र यहूदी देश के लोग अपना देश छोड़ रहे हैं। एक करोड़ से भी कम आबादी वाले देश इजरायल को लाखों लोग छोड़कर दूसरे देशों में शरण ले चुके हैं। जी हां, इजरायल से कितने लोगों ने पलायन किया, इसे लेकर अलग अलग रिपोर्ट आती रहती हैं। केंद्रीय सांख्यिकी ब्यूरो यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की रिपोर्ट के मुताबिक 2023 में 24,900 इजरायली नागरिक देश छोड़कर चले गए। यह संख्या 2022 के मुकाबले करीब 44 फीसदी है। बड़ी बात यह है कि देश लौटने वालों की संख्या भी लगातार कम हो रही है। इसके पीछे की वजह देश के प्रधानमंत्री बेंजामिन Netanyahu सरकार की वापसी बताई जा रही है। विशेषज्ञों के मुताबिक देश में राजनीतिक और आर्थिक अस्थिरता बढ़ती जा रही है। इजरायल के नागरिकों में भी गुस्सा बढ़ रहा है। ऐसे में उन्हें लग रहा है कि ये युद्ध लंबा चल सकता है, इसलिए वो देश छोड़कर जा रहे हैं। इसके अलावा यूएन की रिपोर्ट बताती है कि 7 अक्टूबर को हमास के नरसंहार के तुरंत बाद 2 से 10 लाख नागरिकों को या तो उनके घरों से निकाल दिया गया या फिर वो खुद ही चले गए। इनमें से बड़ी संख्या उत्तरी इजरायल में रहने वाले लोगों की है। रिपोर्ट बताती है कि करीब अस्सी हजार लोग इजरायल के उत्तरी इलाके से चले गए। इसके अलावा इस युद्ध की शुरुआत से लेकर जून 2024 तक करीब नौ सौ नब्बे हजार लोग आंतरिक रूप से विस्थापित हुए, यानी उन्हें उनके घरों से निकालकर इजरायल में ही सुरक्षित जगह पर ले जाया गया। इन दोनों ही रिपोर्टों से समझा जा सकता है कि इजरायल के हालात न तो राजनीतिक तौर पर ठीक हैं और न ही आर्थिक तौर पर। युद्ध शुरू होने के बाद से हमास और hezbollah दोनों ने ही अपनी पूरी ताकत से इजरायल पर हमला किया है, जिससे हालात वाकई गंभीर हैं। युद्ध के ताज़ा अपडेट की बात करें तो पिछले कुछ दिनों में hezbollah ने इजरायल को बुरी तरह से घायल कर दिया है। पहले कुछ घंटों में 25 हवाई हमलों से भारी कोहराम मचा, फिर एक सौ पैंसठ रॉकेटों से ताबड़तोड़ हमला किया कि इजरायल का आयरन डोम भी फेल हो गया। इसके बाद भी hezbollah अपने हमले बंद नहीं कर रहा है, यानी यह युद्ध अब करो या मरो की लड़ाई बन चुका है, जो बेंजामिन के लिए भारी साबित हो रहा है। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बाकी सभी अपडेट के लिए और तमाम तरह की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।